हेलो फ्रेंड्स, आई होप आप सभी लोग अच्छे हैं और अपने घरों में सेफ़ हैं। आज मैं उन लोगों के बारे में बात करना चाहता हूँ जो हमारे साथ रहते हैं और हर दिन काम करके अपना घर चलाते हैं, पर पिछले दो महीनों से उनके काम बंद हैं। उन्हें ये चिंता सता रही है कि आगे क्या होगा, कैसे होगा। अब जैसे जैसे दिन बढ़ रहा है, जैसे जैसे लॉकडाउन बढ़ रहा है, उन, उनका हौसला धीरे धीरे टूट रहा है। मैं चाहता हूँ कि आप सभी लोग, जो, जो कुछ भी लोग आपके पास हैं, आसपास रहते हैं, उनका हौसला बढ़ाएं, उन्हें ये उम्मीद जताएं कि आने वाला कल आज से बेहतर होगा और हम और अच्छा करेंगे अपनी लाइफ में। मैं एक छोटी सी पोयम है उन लोगों को डेडिकेट करना चाहता हूँ जो एक बुरे वक्त से गुजर रहे हैं फ़िलहाल इस लॉकडाउन की वजह से, और मैं उन्हें ये हौसला दिलाना चाहता हूँ कि आप में बहुत सारा पोटेंशियल है, बहुत सारा अच्छा काम करने का हिम्मत है, बस आप थोड़ा सा धैर्य रखें। एक छोटी सी पोयम है। तेरी कश्ती का तू साहिल है, तेरी कश्ती का तू साहिल है, फिर लहरों से कतराना कैसा। तेरी कश्ती का तू साहिल है, फिर लहरों से कतराना कैसा। कई समुंदर नाप दिए हैं, फिर नदियों से घबराना कैसा। मुश्किल घड़ी है तो क्या, मुश्किल घड़ी है तो क्या, मुसीबत बड़ी है तो क्या। उन वीरों का जुनून तेरे अंदर है, तू महाराणा, तू छत्रपति और तू खुद सिकंदर है। तू सूर्य है, तुझे जग चमकाना है, तू सूर्य है, तुझे जग चमकाना है, जो ना चूके कभी अर्जुन का तू वो निशाना है। तू वो अंगद है जिसे अपने पैर जमाना है, तू वो अंगद है जिसे अपने पैर जमाना है, तुझे कर्ण की भांति अग्निबाण भी चलाना है। तू महाबली बलि की संतान, तू महाबली बलि की संतान, तू वेद, तू धर्म, तू ग्रंथ पुराण। तू साधु संतों की वाणी है, तू साधु संतों की वाणी है, तू गंगा का पवित्र पानी है, तू पूर्वजों का पुण्य है, तू एक अद्भुत कहानी है। तू अचल है, तू अटल है, तू अचल है, तू अटल है, सौ हाथियों का तुझ में बल है। देखता है क्यों कहीं मुसीबतों का तू खुद ही हल है। ये जो काली रात है, ये जो काली रात है, बस कुछ देर की बात है। ये जो काली रात है, बस कुछ देर की बात है। अगर ठान ले तू मन में, फिर रात की क्या औकात है। परचम तेरा लहराना है, परचम तेरा लहराना है, तुझे दुनिया में छा जाना है। फर्श से उठकर तुझे अर्श तक चले जाना है।
अब मन में ये विचार कैसा, अब मन में ये विचार कैसा, कर्म बिना उद्धार कैसा। गर तू काबिल है खुद से, फिर रास्तों का इनकार कैसा। खड़े हो खड़े हो इस मझधार से, इस मतलबी संसार से। पैरों में जो है बेड़ियाँ, तोड़ दे एक वार से, तोड़ दे एक वार से। तेरी कश्ती का तू साहिल है, फिर लहरों से कतराना कैसा। कई समंदर नाप दिए हैं, ये नदियों से घबराना कैसा। I hope आपको ये पोएम अच्छी लगी हो and I request you all कि आसपास आपके जो लोग भी हैं जो थोड़े से परेशान हैं, आप उनसे बातें करें। फ़ोन पे आप मिलना पॉसिबल नहीं है इस वक्त, क्योंकि सिचुएशन ऐसी है कि हम सभी को अपने घरों में रहना है, पर हमें अपने दोस्तों का, अपने आसपास पड़ोस के लोगों का भी उतना ही ख्याल रखना है। हो सकता है कई लोग इंट्रोवर्ट हों, अपनी चीज़ें बता नहीं सकते, पर आपको एक बार फ़ोन करके उनका हालचाल पूछ लेना चाहिए, अपने लोगों का हालचाल पूछना चाहिए। उन्हें कई किसी तरीके की तकलीफ़ तो नहीं है उन्हें, ये सारी चीज़ें आप पूछें। और आई I request कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक आप ये शेयर करेंगे and thank you so much. आपने लास्ट वीडियो को बहुत सारा प्यार दिया, उसके लिए थैंक यू सो मच. मैं फ्यूचर में कोशिश करूँगा कि और अच्छी पोएम्स लिखूँ और आप तक पहुँचूँ। Thank you.